में यहां पर आप जो देख रहे हैं다음 रूह विख्यान का पेपर और जो की ऑारल है ठीकaler क्योंकि एह पेपर आपका जोहां पर देख रहे हैं आप बूर्ड पेपर यानी कि tb 17 तारिक वह पेपर आप लोगों के लिए बहुत ही आसान होगा तो यहां पर सबसे पहले देखे तीन घंटे 15 मिनट का आपको समय दिया जाएगा यहां पर कुछ निर्देश हैं जिन्हें पढ़ना आप लोगों के लिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है प्रारंब के 15 मिनट परचार्थियों को प्रश्ण पत्र पढ़ने के लिए निर्धारित हैं तो आप लोग 15 मिनट तक आराम से प्रश्ण को पढ़ लेजिएगा जो कोश्चन आपको अच्छे से आता रहेगा उसको सबसे पहले करिएगा और जो कोश्चन नहीं आएगा उसको पीछे करिएगा अगला जो निर्देश है प्रश्ण पत्र दो खंडो में विभाजित होगा यानि और ब में छिक है खंड तथा व चंड करtwo यानि की कह में विभाजित है आप लोगों ने जो है हींदी का पेपर दिया और मैज का पेपर दिया बहुत सार्य पेपर दे चुकिए तो आप लो प्रतेक प्रशन के लिए एक अंक निरधारित है और फ्रिश्ण पथ्र गंडवें अगला पॉइंट जो है खंड ब के प्रतेक उपखंड के सभी प्रशन एक साथ करना आउस्यक है और प्रतेक उपखंड नए प्रिष्ट से प्रारम किया जाए सभी प्रश्ण अनिवार्य है, सभी प्रश्णों को करना अनिवार्य है, आप लोगों को इतना ध्यान देना है, जहां पर अथवा करके दिया जाएगा, वहां पर आपको जो है, एक ही question को करना रहेगा, तो यहां पर मैं आपको सारी चीजे समझा देती हूं, सबसे पहले हम चलेंगे बहु बिकल्पी प्रश्ण की तरब, जो 20 नंबर के यहां पर आपको 20 प्रश्ण दिये गए हैं, और सभी के लिए एक एक नंबर आपको मिलेगा, ठीक है, यहां पर सभी के लिए एक एक नंबर मिलेगा, तो यहां पर पहला प्रश्ण है, जब प्रकास के नेत्र तो यहां पर आपको बताना है कि कहां पर खिया जाता है तो आप स्वक्ष मंडल कारनिया पर पेंग पर सही다음 आधिकान अपवर्तन निवर्ता क्या नियुक्त्त द् Bendhe cara का गया कारे आवेस गूडए समय तो यहां पर आप लोगो का जो है सही होगा किया गया कार विद्युधारा समय ठीक है इसको सही टिक करेंगे अगला कोश्चन दिखिए निमनलिकित में से किस स्थिती में कोई अवतल दर्वन वस्त बिम्ब से बड़ा वास्तविक प्रतिबिम्ब बना सकता है तो यहां पर भी चार आप्सन है चारों आप्सन को अच्छे से पढ़िएगा जो आपको सही समझ में जाए उसी पर तिक करिएगा ठीक है और आपको टिक नहीं करना है बलकि गोला बनाना है और यहां पर बहुत ही ध्यान से अगर आप एक ही में दो गोले को ऐसे डॉट पें से कर देते हो तो फिर वह अंस्वर आपका पूरा गलत हो जाएगा ठीक है और जब वस्त बिम्ब दर्पन की वक्रता केंद्र पर हो और जब वस्त बिम्ब दर्पन के ध्रू और फोकस के बीच हो जब वस्त बिम्ब दर्पन के फोकस और वक्रता के बीच केंद्र के बीच हो अगला कोश्चन यहां पर देखेंगे कच्छा में सबसे पीछे बिंच पर बैठा कोई विद्य प्रतिरोध को जिन में प्रतेक का प्रतिरोध वन भाइउ फाइब ओम है का उपयोग करके कितना निम्नितम प्रधिरोध बनाया जा सकता है तो यहां पर चार ओप्सन दिए गए हैं वन अपॉन फाइप ओम उसके बाद यहां पर देखिए वन अपॉन ट्वेंटी फाइप उसके बाद यहां पर वन अपॉन टेन और यहां पर ट्वेंटी ओम तो यहां पर आपको वन अगला कोश्चन देखेंगे दिये गए चित्र के अनुसार कागज के तल में इस्थित किसी छैतिज तार में पूर्व से पश्चिम की और कोई नियत धारा प्रवाहित हो रही है चुम्ब के छेत्र की दिसा उत्तर से दच्छिड की और उस बिंदु पर होगी जो यहां पर च है कागज के तल में ने के द puntos तो यह जो है तार के ठीक नीचे वे अगला कोश्चन देखेंगे द्रक्रिखें अननत पर इस्थित किसी वस्थुका प्रतिबंव्य अधिक छोटा वनेगा तो कि अधिक छोटा वनेगा तो यहां पर केवल ओतल दरपड़ फुल murm अगला कोश्चन देखेंगे एक मिस्त्रधातु है एक मिस्त्रधातु यानि मिस्त्रधातु है तो यहां पर जो है एक मिस्त्रधातु कौन सा है तो एक समांगी मिस्त्र जो है वह एक मिस्त्रधातु होता है अगला कोश्चन देखें निमनलिखित में से असंत्रिप्त हाइड्रोकार को पहचानिए इनमीं से आपको असंत्रिप्त हाइड्रोकार्बन को पहचानना है तो आएए देखते हैं तो यहां पर जो है आपका जो है वी तसे ही होगा ठीक है वी तथा अगला कोस्चन देखेंगे ठोस कैलिसियम आकसाइड जल के साथ तिवरता से अभरेकरिया करके कैल्सियम हाईड्लाग आकसाइड बनाता है तथा साथ में उस्पमा उतव्मनक होती है इस प्रक्रिया को चूने का बुझाना कहते हैं इस प्रक्रिया को क्या कहते हैं चूने का बुझाना कैसी हम हाइट्राक्साइज जल में घुलकर इसका बेलियन बनाता है जिसे चूने का पानी कहते हैं निमलिखित में से कौन सा कथन चूने के बुझाने तथा इसके बिलियन बनन कोरें यहां पर आपको बताना है सही प्रदर्सन यहां पर चाराव संद निये गए हैं आपको बताना है तो यहां यानि की दूसरा-तिसरा सही है अगला कोश्चन देखेंगे कॉलमन में दिये गए रासाइनिक पद्दार्थों का सुमेलन कॉलम B में दिये गए उनके उपयोगों से उनके अनप्रयोगों से कीजिए तो यहां पर बारहवे का जो है आप लोग कमेंट करके जरूर बताईएगा कि बारहवे का क्या होता है ठीक है अगला कोस्चन देखिए नीले लिटमस पत्र को लाल कर द तो यहां पर आपको जैसे भरना है तो क्या भरेंगे आप लोग यहां पर छार भरेंगे ठीक है हाइड्रा तो डियम राइट अप जो है निली लिटमस को लाल कर देता है ठीक है अगला कोस्चन देखेंगे चुने के पानी से भरी परकनली में जब मुह द्वारा फूका ज हो जाता है यहां पर किसी मौझुद्गी के कारण वह दुखधिया हो जाता है तो यहां पर आपको बताना है कारबन डाइव आकसाइट के कारण है अगला कोश्चन कुछ डायना सोरो में एक पर पिच्छ मौजूद थे किन्त उड़ नहीं सकते थे लेकिन पच्छियों में पर होते हैं जो उन्हें उड़ने में मदद करते हैं विकास के संदर्व में इसका यह अर्थ हुआ कि क्या हुआ अर्थ सरी स्रीपो की उत्पत्ति प फिर सरी स्रीपो और पच्छियों के बीच कोई स्विकास संबन नहीं है दोनों ही जीव में पर्व समझात अंग है और पक्च्छियों की उत्पत्ति सरी स्रिपों से हुई तो यहां पर आपको सही टिक करना है पच्छियों की उत्पत्ति सरी स्रिपों से हुई ठीक है अगला कोश्चन देखेंगे यदि किसी जीव का जीवास्म प्रिथवी की अपेच्छा कृत गहरी परतों से प्राप्त हुआ है तब हम भविश्य बारी कर सकते हैं कि यहां पर कौन सा उप्सन सही होगा सो लहवे का तो सो लहवे का आप यहां पर सही करिएगा बिलुक्त होने की अवधी का निर्धारण नहीं किया जा सकता है ठीक है इसको सही करेंगे और इस तरह से अगर आप 200 कोस्चन सही करते हो तो आपके 20 नंबर जो हैं कम्प्लीट हो ज बातेंगे अगर तो आपकी 95 नंबर कहीं नहीं गये हैं कि चित्र में भाग ए बी और सी किस क्रम में होते हैं तो यहां पर देखिए भाग ए और सी चित्र में दिये हुए हैं तो यहां पर आपको बताना है सत्रहवे का आप लोग को जो है यदि किसी जीव का जीवास में प्रिथिवी की अपेच्छा कृत गहरी परतों से प्राप्ट हुआ है तब हम भविस सिपारी कर सकते हैं कि प्रिथिवी की परतों में जीवास में की इस्थिती का जीव की बिलुक्त होने की अवधी से कोई संबंध नहीं है यहां पर आपको यह टिक करना है ठिक है अगला कोश्चन देखे चित्र में भाग ए बी और सी किस क्रम में होते हैं तो यहां पर आपको बताना है पत्र मोलांकूर यह आफ्टन बिल्कुल सही है अगला कोश्चन देखेंगे अम्रिता देवी विश्चनोई राश्टी पुरसकार भारत सरकार द्वारक की शेत्र में प्रदान किया जाता है तो यहां पर वन्य जीव सर्रच्चण है तो यहां पर इसको टिक करेंगे वन्य ज प्रदर्शित करता है तो यहां पर आप चित्र देखकर बता सकते हैं कि जनन तंत्र के किस भाग को प्रदर्शित करता है तो यहां पर आप चित्र देखकर बता सकते हैं कि जनन तंत्र के किस भाग को प्रदर्शित करता है तो यहाँ पर देखिए चार अफ्टन दिये गए हैं ग्रीवा योनी गर्भासय अंडासय तो यहाँ पर आपको अंडासय पर टिक करना है ठीक है अगला कोश्चन देखेंगे तो यहाँ पर हमारे 20 कोश्चन कम्पलीट हो चुके हैं अब हम लोग वर्णात्मक प्रश्चन को चिन परिपार्ठी लिखें तो यहाँ पर आपको चिन परिपार्ठी लिखना है जिसके लिए आपको चार नंबर मिलेगा दूसरा कोश्चन है वायो मंडल में अपवर्टन किस प्रकार होता है तारे क्यों टिम्टिम आते हैं जबकि ग्रह नहीं टिम्टिम आते हैं अगला question देखे दो ओम तथा च्छ ओम की तीनों प्रतिरोध को किस प्रकार संयोजित करेंगे कि संयोजन का कुल प्रतिरोध चार ओम एकोम हूँ यहाँ पर अपको बताना यहां पर भी आपको चार नंबर मिलेगा तो ठीक यहाँ पर दो डी नंबर मिलेगा माँली आपने एग ही समझा पाए हैं तो फिर आपको 2 ही नंबर मिलेगा Thanks नियम में अंगुठी की दिशा प्रीवि क्निते करती है यह नियम किस प्राकर फ्लेमिंग को दिशा करते हम किसी success सकती संचलन लाइन में पूरो से पश्चिम की दिशा और विद्युधारा प्रवाहित हो रही है इसके ठीक नीचे की किसी बिंदु पर तथा इसके ठीक ऊपर की किसी बिंदु पर चुम्बकी छेत्र की दिशा क्या बनेगी ठीक है तो आपको इसको पूरा स्वालव करना होगा कि कैसे कैसे चुम्बकी छेत्र की दिशा क्या होगी और अगर माली जी आपको वह कुश्चन नहीं आता है तो आपको यहां आफसन दिया गया है विद्यूत मोटर का सिध्धान तथा कार्य विधी असपश्ट कीजिए विद्यूत मोटर में विभक्त वलय का क्या महत इसको सम्झाइए ठीक है यहां पर आपको एफसन दिया गया कोई भी कर सकते हैं अग्ला भी जेक्षण हो ढिखे हां निमनली कित योग अवीडिकों की सुर्ण रचाएं सद्रां रचनाएं चित्रित नहीं तो क्लोरोव प्रोपेन यहां पर आपको सन रचनाएं चित्रित अगला जो है कुछ तत्तों के परमाणुक्रमांक नीचे दिये गए हैं आपको बताना है कि इसके परमाणुक्रमांक क्या है अगला देखिए तत्तों की पहचान कीजिए यहां पर आवर साड़े में तत्तों की समोह संख्या आवर साड़े पहचान जिए अगला निमलिकित अ आथवा करें दिया है निम्लिखित पर तिपड़ी लिखोय है जो है तो आपको एक दूपर करना पड़ता है यहां पर तीनों पर पर आपको पर लिखना है ठिक है कि यहां पर देखें 11 003 00 were account आ जैस तो यहां पर आपको सन्ताथि की विसिश्ट्याएं बताना है आपको सारे करने हैं और एक एक नंबर आपको मिलेगा चारों करने के लिए उसके बाद यहां पर देखिए रंध्रों के खुलने तथा बंद होने की क्रिया को चित्र द्वारा असपश्ट कीजिए तो आपको यहां पर चित्र भी छापना पड़ेगा इसका ठीक है और वा और यह अपके जो है कोश्टन बैंक में दिया हुआ है इसको भी पढ़लीजिये गा मानव के नर जनन तंत्र का सचित्र वार्ण कीजिए मान मान Seems के नर जननतंत्र के यह भी आपके जो है दिया गया है तो दोनों आप लोग त्यार कर लीजिए ताकि एक कोई भी आप जरूर चाप कराईएगा ठीक है ताकि छे नंबर आपको पूरे मिले तो मैंने सारा चीज आपको समझा दिया है और वरणात्मक आप लोगों को सॉल्व कर लेने हैं तो अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिए और और भी सब्जेक्ट के सारे इंपॉर्टन चीजे पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए मिलते हैं नेक्ट वीडियो में धन्यवाद